नमस्कार, आप देख रहे हैं india public khabar और मैं हूं आपके साथ आकांक्षा। इस बार Jharkhand विधानसभा चुनाव काफी मायनों में दिलचस्प होने वाला है। त्योहारों के माहौल के बीच ही Jharkhand की राजनीति में भी लगातार तरह-तरह के सियासी रंग भी देखने को मिल रहे हैं। कभी अपनों की बगावत और नेताओं के दल बदलने का सिलसिला, तो कभी टिकट न मिलने से पार्टी नेताओं में नाराजगी और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का दौर। ऐसे ही तमाम राजनीतिक रंग इस वक्त Jharkhand में देखने को मिल रहे हैं। बता दें कि Jharkhand की इक्यासी विधानसभा सीटों पर चुनाव होने वाले हैं, जिसके लिए Jharkhand का सियासी माहौल चर्चा में बना हुआ है। चुनाव के लिए हर दल की तरफ से अपनी रणनीति तैयार की जा रही है और जनता के बीच पहुंचकर अपने विरोधी दल के खिलाफ माहौल बनाने का काम किया जा रहा है। बता दें कि Jharkhand में मुख्य रूप से BJP और JMM आमने सामने है। BJP जहां CM Hemant Soren के खिलाफ कथित खनन घोटाला मामले का मुद्दा उठाते हुए हमलावर है, तो वहीं JMM की ओर से CM Hemant Soren और Kalpana Soren की जोड़ी मिलकर BJP को निशाना बनाते हुए जनता के बीच पहुंचकर अपने पक्ष में माहौल बनाने का काम कर रहे हैं। दरअसल Jharkhand में सत्ता वापसी की कवायद में जुटी CM Hemant Soren की पार्टी JMM ने पूरी ताकत झोंक रखी है। JMM Hemant दोबारा के नारे के साथ चुनावी मैदान में उतर चुकी है। एक तरफ खुद हेमंत सोरेन जहां सीएम पद के दावेदार हैं, तो वहीं उनकी पत्नी और गांडेय विधायक Kalpana Soren की रैलियों में भारी भीड़ भी उमड़ रही है। दोनों के फेस पर चुनाव लड़ रही Jharkhand मुक्ति मोर्चा लगातार दूसरी बार हेमंत सोरेन को मुख्यमंत्री बनाने की पटकथा लिख रहे हैं, तो वहीं BJP लगातार JMM को पटखनी देने के लिए अपनी रणनीति के तहत काम कर रही है, जिसके लिए BJP ने Jharkhand में परिवर्तन यात्रा निकाली, जिसमें पीएम मोदी समेत BJP के कई दिग्गज नेता शामिल हुए। परिवर्तन यात्रा के जरिए BJP ने CM Hemant Soren के खिलाफ माहौल बनाने का काम किया, तो वहीं JMM की ओर से भी मैया सम्मान यात्रा निकाली गई, जिसकी कमान CM Hemant Soren ने अपनी पत्नी और गांडेय विधायक Kalpana Soren के हाथों में सौंप दी, जिसमें Kalpana Soren ने Jharkhand में घूम-घूम कर CM Hemant Soren की गिरफ्तारी को लेकर BJP पर सवाल खड़े किए और बार-बार अपनी रैलियों में आई हुई जनता से बार-बार यही कहा कि BJP ने फर्जी मामले में ही CM Hemant Soren को जेल में डालने का काम किया है और Jharkhand के विकास में बाधा डालने का भी काम किया है, जिसको लेकर Kalpana Soren ने अपने एक्स अकाउंट पर ट्वीट करते हुए लिखा भी है कि भाजपा वालों ने साजिश रचकर हमारे नेता हेमंत जी को जेल भेजने का काम किया था। जब Jharkhand विकास की राह पर तेजी से आगे बढ़ रहा था, तब भाजपा ने सरकार गिराने की हर संभव कोशिश की। ये वो लोग हैं जो अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं के लिए राज्य के विकास और जनता के भविष्य से खिलवाड़ करने से भी पीछे नहीं हटते। भाजपा के लोग कभी आपके अपने नहीं हो सकते हैं। तो वहीं CM Hemant Soren भी लगातार चुनावी मैदान में उतरते हुए सत्ता वापसी के लिए BJP पर हमलावर हैं और BJP पर विधानसभा चुनाव से पहले झूठे वादों से लोगों को गुमराह करने का आरोप भी लगा रहे हैं। मुख्यमंत्री ने एक चुनावी रैली के संबोधन के दौरान उन्होंने कहा कि विपक्षी नेता झूठे वादों के साथ चुनावों में लोगों को गुमराह करने का प्रयास कर रहे हैं।
उनसे सावधान रहें क्योंकि उनकी नजर Jharkhand के खनिज संसाधनों पर है। यही नहीं, CM Hemant Soren ने BJP पर आदिवासियों के हक छीनने और खुद की गिरफ्तारी को लेकर भी निशाना साधा। हाल ही में एक जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा था कि जब मैंने केंद्र से Jharkhand के लोगों के हक का बकाया एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए मांगा तो मुझे जेल में डाल दिया गया। Jharkhand में जब से हमने सरकार बनाई है उसके एक घंटे बाद से व्यापारियों ने सरकार गिराने का खेल शुरू कर दिया। उनके षड्यंत्रों से बचते हुए हमारी सरकार ने पांच साल पूरे किए। यानी कि Jharkhand में BJP के खिलाफ CM Hemant Soren और Kalpana Soren की जोड़ी खड़ी है और दोनों मिलकर Jharkhand में सत्ता वापसी के लिए जान झोंकने का काम कर रहे हैं और BJP को टारगेट करते हुए अपनी रणनीति पर काम कर रहे हैं। हालांकि कथित तौर से CM Hemant और Kalpana Soren की इस जोड़ी से BJP डरी हुई भी है, क्योंकि जिस तरह से CM Hemant Soren और Kalpana Soren की जोड़ी को जनता का जनाधार मिल रहा है उससे माहौल एक तरफा होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि CM Hemant Soren को लेकर Jharkhand में पहले से ही एक अच्छी खासी लोकप्रियता है। तो वहीं अब Kalpana Soren जिस तरह से CM Hemant Soren की जेल जाने के बाद से राजनीति में सक्रिय हुई हैं और जिस तरह से उनकी रैलियों में जनता की भीड़ इकट्ठा हो रही है, उसे देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि Jharkhand में अब Kalpana Soren की भी अच्छी लोकप्रियता है। Kalpana Soren और CM Hemant Soren की इसी लोकप्रियता को देखते हुए BJP ने दोनों की जोड़ी पर तंज कसने का काम किया। Jharkhand BJP प्रदेश अध्यक्ष Babulal Marandi ने CM Hemant Soren और Kalpana Soren की जोड़ी को बंटी और बबली की जोड़ी कह दिया। एक मीडिया इंटरव्यू के दौरान Babulal Marandi ने कहा कि Jharkhand में हेमंत सोरेन की सरकार बंटी और बबली की सरकार बन गई है। सीएम जिस तरीके से नाच गा रहे हैं उससे उनकी झटपटाहट साफ नजर आ रही है। हेमंत सोरेन और Kalpana Soren में विचित्र झटपटाहट देखने को मिल रही है। साथ ही Babulal Marandi ने यह भी कहा कि जिस तरह से बंटी और बबली फिल्म में वो दोनों लोगों को ठगने का काम करते थे, वैसे ही CM Hemant Soren और Kalpana Soren ने Jharkhand की जनता को ठगने का काम किया है। Babulal Marandi के इस बयान पर Kalpana Soren ने पलटवार करते हुए कहा था कि आप एक नारी को अपमानित करते हुए ओछी टिप्पणियां कर रहे हैं। वहीं हाल ही में एक मीडिया इंटरव्यू के दौरान भी Kalpana Soren ने बंटी और बबली की जोड़ी के आरोपों पर जवाब दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव में मेरी ट्रेनिंग हो चुकी है, अब मैं पूरी मजबूती के साथ Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए खड़ी हूं। आज Jharkhand में जितनी भी योजनाएं चल रही हैं उनका फायदा सभी को मिल रहा है। अब मैया योजना का लाभ भी महिलाओं को मिलेगा। बाकी विपक्ष क्या कहता है उससे हमें मतलब नहीं। यानी कि Kalpana Soren ने साफ कर दिया है कि अब उन्हें विपक्ष के आरोपों से कोई फर्क नहीं पड़ता है, बल्कि उन्हें JMM द्वारा चलाई जा रही योजनाओं पर और Jharkhand की जनता पर पूरा भरोसा है। साफ है कि CM Hemant Soren और Kalpana Soren को उनकी जनसभाओं में जिस तरह से जनता का साथ दिख रहा है उससे वो काफी ज्यादा संतुष्ट हैं और उन्हें भरोसा है कि JMM एक बार फिर से सत्ता में बने रहने में कामयाब होगी। वहीं बात BJP की करें तो Jharkhand में BJP की रैलियों में भी भारी भीड़ देखने को मिल रही है, लेकिन कथित तौर से Jharkhand की जनता CM Hemant Soren की गिरफ्तारी की वजह से BJP से नाराज भी बताई जा रही है। आपको बता दें कि Jharkhand की इक्यासी सीटों पर होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर दो चरणों में मतदान कराए जाएंगे। पहला चरण 13 नवंबर और दूसरा चरण 20 नवंबर को संपन्न कराया जाएगा, जिसके बाद चुनावी परिणाम 23 नवंबर को सामने आएंगे। यानी कि अब Jharkhand विधानसभा चुनाव का काउंटडाउन शुरू हो चुका है। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि Jharkhand विधानसभा चुनाव में CM Hemant Soren और Kalpana Soren की जोड़ी का कितना असर दिखेगा। साथ ही JMM और BJP के बीच छिड़ी सियासी जंग में कौन किस पर भारी पड़ेगा। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में बस इतना ही। इस रिपोर्ट को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट करके हमें जरूर बताएं। साथ ही अगर अभी तक हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।